गुड मॉर्निंग स्टूडियान एचार्टी ऑनलाइन क्लास में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मल्टि अथिकेशन्स मिन्स कुणा आज हम देखेंगे कि संख्याओं को किस तरह से मल्टिप्लाई किया जाता है तो आईए देखते हैं आप पोड़ पे देख रहे होंगे एक बाउल बना हुआ है बना हुआ है ना उसमें कुछ क्या है गुलाब जामुन है क्या है गुलाब जामुन है और आपको मुझे नहीं आपको किसी नहीं कहा कि ये जो गुलाब जामुन है आप ऐसा कीजिए कि सब म दो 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 बाट दीजिये है ना तो आपने क्या क्या बावल लिया और सब में दो दो गुलाब जमुन बाटने सुरो कर दिये इस तरह से आप टूटू गुलाब जमुन को देते गए है ना तो अब इस तरह से आपने टूटू गुलाब जमुन को सब में बाठ दिया अब आप से किसी ने पूछा कि आपने कितने गुलाब जामून और कितने लोगों में डिवाइड किये तो देखो 2, 2, 2, 2, देखो कितनी बार लिखा हुआ है, 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, I mean आपने 7 लोगों में, 2, 2 ग्लाजम उनको दिया है न, तो आप ऐसे जोड़ेंगे, 2, plus 2, 2, plus 2, 2, 5, आगे 2, 2, है न, तो इस तरह से, हम, actual multiplication क्या है, addition ही है, क्या है, addition ही होता है, लेकिन, जब बड़ी digit आ जाती है, बड़ी संख्या आ जाती है, तो आप कैसे जोड़ेंगे, 2, plus 2, plus, ऐसे करेंगे, तो फिर बहुत जादा हो जाएगा, तो क्या करते हैं, कि बड़ी, कौन सा ड़ी digit है, 2 है, तो हमने 2 ले लिया, और कितने लोगों में बाट है, फिर हम इसका sign लगा देंगे, multi applications का, तो देखे, कितने लोगों में डिवाइड किया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 7, कितने लोगों में डिवाइड किया था, 7 लोगों में, है ना, तो आप हम क्या कर देंगे, 2, 7 जा, 14, अब आपने कितने गुलाब दमून डिवाइड किये, कितने, 14, है ना, तो इस तरह से हम multiplication कर सकते हैं, तो आईए हम एक और चीज़ देखते हैं, जब हम कहीं गार्डन में घुमने जाते हैं, तो बहुत सारे क्या देखते हैं, पेड लगे हुए होते हैं, तो कहीं लंबी सी लाइन में लगे हुए होते हैं, छोटी-छोटी केरिया बनी हुई होती है, तो देखें, मैंने यहाँ पे कुछ ट्री ड्रॉ किये हैं, तो देखें कितने पेड हैं, अगर आप से कुई पूछ ले, कि जो गार्डन में पेड लगे हुए हैं, वो कितने हैं, और किस तरह से लगे हुए हैं, तो देखें, सभी क्या लगे हैं, एक ही लाइन में लगे हैं, और कितने लगे वेदे को, one, two, three, है ना, तो हम पहले क्या लिख देंगे, three, और फिर इनकी, फिर multiplication का sign लगा देंगे, है ना, और फिर कितनी लाइन बनी हुए, one, two, three, four, five, कितनी है, five, तो, एक, तो हम three को five से क्या कर देंगे, multiply कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो तीन, ती fifteen आगे, अब हम इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसे, one, two, three, four, five, five, into one, two, three, दोनों को जब multiply करेंगे, तो कितना आएगा, fifteen ही आएगा ना, चाहिए मैं तीन को पांस से गुणा करू, three को five से multiply करू, या फिर five को three से multiply करू, तो दोनों ही condition में जो हमारे पास product आएगा, जो result आएगा, वो दोनों ही क्या आएगे, Sam आएगे, इसके कहने का मतलब है, कि जब हम किसी संख्या को, अलग-अलग division को, अलग-अलग से भुणा करते हैं, multiply करते हैं, Sam बिजी को चाहिए हम six को two से करे, या two को six से करे, 12 ही आए इस तरह से भी हम multiplication कर सकते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि हमारा table बोलने की इच्छा ही नहीं होती है, कि हम table बोले और फिर उसको क्या करे, multiply करे, तो हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे कितना है, five है ना, तो हम five line कर देंगे, one, two, three, four, and five, अब यहाँ कितनी line है, हमने slipping line कर दी अब यहाँ पे कितना three है ना, तो हम three line कर देंगे, one, two, and three, अब देखते हैं कि यह line कहां से cut करती है, slipping line को, standing line कहां कहां से cut करती है, तो one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, 12, 13, 14, 15, कितना आ गया, 15 आ गया ना, तो इस तरह से भी हम multiply कर सकते हैं, वहना मज़ेदार तरीका, तो आज हमने क्या-क्या एक तो multiplication सीखा, जिसमें हमने क्या सीखा, कि multiplication में क्या होता है, addition ही होता है, और second बात हमने यह सीखी, कि जब two, digit को जब multiply किया जाता है, तो उसकी जो result आता है, वह से हम आता है, जैसे six को मैंने two से multiply करूंगी, तो 12 आ जाएगा, और अगर मैं two को six से multiply करूंगी, तो भी 12 आ जाएगा, है ना, तो आज हमने multiplication सीखा है, और इसका जो next part है, वह हम अपने अगले वीडियो में पढ कि जाएगे, तो आएगे, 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